हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का। आज rajyotsava में जो rajya alankaran समारोह किया गया था और राज्य अलंकरण पुरस्कार दिया गया था उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। मेरा नाम है Manoj Singh, यहाँ पे मेरा परिचय आप देख सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अबाउट में जाके भी आप देख सकते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य सम्मान अलंकरण समारोह एक नवंबर को यह आयोजित हुआ था और वर्ष 2022 में इसको दिया गया है। तो इससे दो या तीन प्रश्न तो एग्जाम में आने स्वाभाविक हैं, इसलिए आप इसको बहुत ही ध्यान से देखिएगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा रहेगा, लेकिन इसमें इस एक वीडियो में आपको सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी, क्योंकि न सिर्फ हम यहाँ पे एमसीक्यूज़ की बात करेंगे बल्कि यहाँ पे हम उसकी व्याख्या पे भी जाएंगे, डिस्क्रिप्शन पे भी जाएंगे। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले माधवराव सप्रे स्मृति राष्ट्रीय रचनात्मकता सम्मान पुरस्कार। माधवराव सप्रे स्मृति राष्ट्रीय रचनात्मकता सम्मान पुरस्कार किसे दिया गया है? चार ऑप्शन है, अमितेश पांडे, सुदीप ठाकुर, वैभव पांडे और डॉक्टर के एन किशोर। इन चारों ऑप्शंस में से अगर आपको आंसर्स पता हैं तो आप जो है नीचे कमेंट बॉक्स में अपने आंसर डाल सकते हैं और इसके अलावा हम आगे देखेंगे इसका व्याख्या और उसी में हम अपने आंसर को भी खोजेंगे। लेकिन आप इतना जान लीजिए कि जो rajya alankaran जो है इससे क्वेश्चन दो या तीन आते ही आते हैं, तो आप इसको नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। इसीलिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे एमसीक्यू के साथ साथ डिस्क्रिप्शन भी लेकर आया हूँ तो आपकी आपकी जानकारी पुख्ता हो जाए और आपकी गलतियों की संभावना न रहे। इसीलिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन ये वीडियो आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए ही फ़ायदेमंद रहेगा, इस बात की मैं श्योरिटी देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, पंडित माधवराव सप्रे स्मृति राष्ट्रीय रचनात्मकता सम्मान क्षेत्र पत्रकारिता और जनसंपर्क विभाग के द्वारा ये दिया जाता है और इस वर्ष ये किसको मिला है? श्री सुदीप ठाकुर को। तो सुदीप ठाकुर ऑप्शन में था। तो माधवराव सप्रे स्मृति राष्ट्रीय रचनात्मकता सम्मान की बात जब आए, ऐसा क्वेश्चन आए, तो आपका आंसर क्या रहेगा? सुदीप ठाकुर। यहाँ पे सम्मान इनके बारे में पूरी जानकारी है, आप पढ़ सकते हैं। मुझे पूरी जानकारी यहाँ पे आपको नहीं बताऊंगा, ये आप अलग से पढ़ सकते हैं। तो आप यहाँ पे बस ये देख लीजिए कि ये जो सम्मान है ये सुदीप ठाकुर को दिया गया है, किस क्षेत्र में दिया जाता है और किस विभाग द्वारा दिया जाता है ये भी आपको जानना चाहिए। क्वेश्चंस बदल भी सकते हैं, ये भी पूछ सकता है कि ये सम्मान किस विभाग के द्वारा दिया जाता है। तो ऐसे करके आप अपने क्वेश्चन को बदल भी लीजिएगा। मैंने आपको बता दिया, उस तरह से डिटेल में बहुत नहीं जा रहा हूँ, लेकिन जो मैंने बता दिया कि आप उस तरह से भी पढ़ सकते हैं, तो आप अपने क्वेश्चन को और इन्हांस कर सकते हैं। मधुकर खेर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार। मधुकर खेर जो स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार है वो इंग्लिश माध्यम में पत्रकारिता करने वाले पत्रकार को दिया जाता है। चार ऑप्शन है, अमितेश पांडे, सुदीप ठाकुर, के एन किशोर और वैभव पांडे। इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है, आपको आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, नहीं तो हम चलते हैं अपने व्याख्या की तरफ। यहाँ पे देखिए, मधुकर खेर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार कौन से क्षेत्र में? पत्रकारिता, प्रिंट मीडिया, किस विभाग के द्वारा? जनसंपर्क विभाग के द्वारा। और किसे दिया गया है? डॉक्टर के एन किशोर को। ये है डॉक्टर के एन किशोर। तो डॉक्टर के एन किशोर को मधुकर खेर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार दिया गया है। यहाँ इनके बारे में जानकारी दी हुई है। ये जानकारी पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी है यहाँ पे क्षेत्र और जनसंपर्क विभाग और यहाँ पे नाम और ये पुरस्कार किसे दिया गया है, इसके बारे में जान लेंगे तो आपकी ये जानकारी पूरी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, चंदूलाल चंद्राकर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चंद्रू चंदूलाल चंद्राकर स्मृति पुरस्कार दो अलग-अलग कैटेगरी में दिया जाता है, एक तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में और एक प्रिंट मीडिया में। तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पत्रकारिता पुरस्कार। जब भी क्वेश्चन पूछेगा तो वहाँ पे स्पष्ट, स्पष्ट रूप से दिया रहेगा कि कौन से क्षेत्र के लिए पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक की बात कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए अमितेश पांडे, डॉक्टर वैभव पांडे, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में से किसी को नहीं। ये चार आपके ऑप्शन है, आपको आंसर बताना है। आंसर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। हम चलते हैं इसके व्याख्या की तरफ। तो यहाँ पे देखिए चंदूलाल चंद्राकर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार, क्षेत्र पत्रकारिता इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, विभाग जनसंपर्क, किसको किसको मिला है? अमितेश पांडे को और वैभव पांडे को। ये दो पत्रकार हैं जिनको संयुक्त रूप से इस बार चंदूलाल चंद्राकर स्मृति के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का पुरस्कार दिया गया है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, मधुकर खेर स्मृति प्रिंट पत्रकार, यहाँ पे कुछ टाइपिंग में मिस्टेक हो गया लग रहा है, यहाँ पे होना चाहिए चंदूलाल चंद्राकर, यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक है, ये है चंदूलाल चंद्राकर। चंदूलाल चंद्राकर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार प्रिंट मीडिया में किसे दिया गया है? ऑप्शन है अमितेश पांडे, वैभव किशोर, डॉक्टर के एन किशोर और धनंजय वर्मा। तो ये चार आपके ऑप्शन हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है सही क्या है। यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है। क्वेश्चन दरअसल ये है कि चंदूलाल चंद्राकर प्रिंट मीडिया के पत्रकारिता पुरस्कार किसे दिया गया है। आंसर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में डालिए, नहीं तो हम इस पर डिस्कस करते हैं। यहाँ पे देखिए डिस्कशन में हम देखते हैं इसकी व्याख्या। चंदूलाल चंद्राकर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार, क्षेत्र पत्रकारिता, प्रिंट मीडिया हिंदी, विभाग जनसंपर्क, और से किसे दिया है गया है? धनंजय वर्मा। यह है धनंजय वर्मा की फोटो। तो इस तरह से आप इसके व्याख्या के साथ जब आप पढ़ेंगे, आप जिसको पुरस्कार मिला है उसकी फ़ोटो देखेंगे, विभाग देखेंगे और किस क्षेत्र में दिया जाता है ये देखेंगे, तो आपका जो विश्लेषण क्षमता है वो बढ़ेगा और आप ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाला जगदलपुरी साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? लाला जगदलपुरी साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? जीवन यदु, राजीव रंजन, सुदीप ठाकुर, धनंजय वर्मा। ये चार आपके ऑप्शन है। अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, नहीं तो फिर हम चलते हैं डिस्क्रिप्शन की तरफ। यहाँ पे है डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में देखिए क्षेत्र कौन सा है, साहित्य और आंचलिक साहित्य, कौन सा विभाग, संस्कृति विभाग, किसे मिला है? श्री जीवन यदु को। ये हैं जीवन यदु। तो लाला जगदलपुरी साहित्य पुरस्कार किसे मिला है? जीवन यदु को। किस विभाग के द्वारा दिया जाता है? संस्कृति विभाग के द्वारा। कौन सा क्षेत्र? साहित्य और आंचलिक साहित्य। इस वीडियो को आप दो से तीन बार देखेंगे तो आपका बहुत ही अच्छा रिवीजन हो जाएगा और उसके बाद इस तरह के आंसर्स आप बहुत ही इजीली टिक कर पाएंगे। छत्तीसगढ़ अप्रवासी भारतीय सम्मान किसे दिया गया है? सुभाष अग्रवाल, सीताराम अग्रवाल, गणेश कर और सुशील त्रिवेदी। सुभाष अग्रवाल, सीताराम अग्रवाल, गणेश कर और सुशील त्रिवेदी। छत्तीसगढ़ अप्रवासी भारतीय सम्मान, ठीक है। तो ये सम्मान कौन देता है और किसे दिया गया, इसकी व्याख्या हम देख लेते हैं। ये है छत्तीसगढ़ अप्रवासी भारतीय सम्मान देता है कौन? संस्कृति विभाग। किस लिए? देश के बाहर सामाजिक कल्याण, मानव संसाधन विकास, कला, साहित्य अथवा आर्थिक योगदान के लिए। और किसे दिया गया है? गणेश कर को। ये है गणेश कर जो विदेश में रहते हैं और छत्तीसगढ़ के लिए बहुत ही अच्छा काम इन्होंने किया है, इसलिए इनको ये सम्मान दिया गया है।
तो छत्तीसगढ़ अप्रवासी भारतीय सम्मान किसे दिया गया है? गणेश कर को। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बैरिस्टर ठाकुर छेदीलाल सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है ये आपको पता ही होगा, नहीं पता है तो हम अभी चलेंगे डिस्कशन में देख लेंगे। पहले आप ऑप्शन देख लीजिए, डॉक्टर प्रिया राव, विवेक सारस्वत, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में से कोई नहीं। बैरिस्टर ठाकुर छेदीलाल सम्मान, इसके हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चलते हैं। क्वेश्चन आपने देख लिया, यहाँ पे है इसकी व्याख्या। व्याख्या में देखिए, बैरिस्टर ठाकुर छेदीलाल सम्मान, बैरिस्टर लगा हुआ है, इससे आप समझ जाइए कि कौन सा क्षेत्र है। ये लॉ का फील्ड है, विधि का क्षेत्र है। विधि विधायी विभाग इस सम्मान को देता है और इस बार किसे दिया गया है? डॉक्टर प्रिया राव और विवेक सारस्वत को संयुक्त रूप से, इन दोनों को संयुक्त रूप से इस बार ये पुरस्कार दिया गया है। तो कौन सा पुरस्कार, कौन सा क्षेत्र, कौन सा विभाग और इसके अलावा किसे दिया गया है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो थोड़ा सा लंबा है लेकिन अंत तक जरूर देखिएगा ताकि सारा नॉलेज आप ले सकें और इस एक वीडियो को आप दो से तीन बार देखेंगे तो रिवीजन के साथ ही आपके क्वेश्चन भी तैयार हो जाएंगे। धन्वंतरी सम्मान किसे दिया गया है? Doctor Priya Rao, doctor Manoj Chouksey, doctor Vaibhav Pandey या डॉक्टर के एन किशोर। ये चार ऑप्शन आपके पास हैं। धन्वंतरी सम्मान किसे दिया गया है? Doctor Priya Rao, doctor Manoj Chouksey, doctor Vaibhav Pandey या डॉक्टर के एन किशोर। व्याख्या में हम देख लेते हैं, हमारा आंसर भी हमें मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो देख लेते हैं किसे दिया गया है। डॉक्टर मनोज चौकसे को दिया गया है धन्वंतरी सम्मान। ठीक है, किस क्षेत्र में दिया जाता है? धन्वंतरी के बारे में तो आप जानते ही हैं, इसलिए आपको पता है आयुर्वेद चिकित्सा शिक्षा तथा शोध एवं अनुसंधान कौन सा विभाग देता है? स्वास्थ्य विभाग देता है। तो इस तरह से इस बार का धन्वंतरी सम्मान दिया गया है डॉक्टर मनोज चौकसे को। ये है डॉक्टर मनोज चौकसे, किस विभाग के द्वारा दिया जाता है? स्वास्थ्य विभाग के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, किशोर साहू राष्ट्रीय अलंकरण सम्मान। अब यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा आपके लिए क्योंकि किशोर साहू के नाम से दो सम्मान दिए जाते हैं, इसलिए आप बहुत ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिएगा और सुनिएगा। और यहाँ पे देखिएगा किशोर साहू के आगे राष्ट्रीय अलंकरण सम्मान लगा हुआ है। यही बेसिक डिफरेंस है जो आपको दोनों अवार्ड में अंतर बताएगा। तो किशोर साहू के नाम से दो सम्मान है, याद रखिएगा। एक है राष्ट्रीय अलंकरण जिसके बारे में हम अभी सवाल पूछ रहे हैं, तो यहाँ पे राष्ट्रीय अलंकरण लगा हुआ है, इससे आपको डिफ्रेंशिएट करना है। क्वेश्चन में देखते हैं क्या क्या ऑप्शन है। विशाल ददलानी, पलास वासवानी, सौरभ सोनवानी और नरसिंह देवांगन। इन चारों में से कौन सा सही ऑप्शन है ये आपको बताना है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए और नहीं पता तो आगे व्याख्या देखिए। उसके पहले फिर से मैं आपको एक हिंट कर देता हूं कि किशोर साहू के नाम से दो सम्मान होते हैं, इसलिए आपको किशोर साहू के सम्मान के क्वेश्चन को पढ़ने में बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी होगी। तो यहाँ पे किशोर साहू राष्ट्रीय अलंकरण सम्मान की बात हम चल रहे हैं और चलिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए किशोर साहू राष्ट्रीय अलंकरण ये संस्कृति विभाग के द्वारा दिया जाता है और इस बार दिया गया है पलास वासवानी को। ठीक है, पलास वासवानी को। ये एक प्रतिष्ठित फिल्म निर्देशक हैं और कई फिल्मों में इन्होंने निर्देशन का काम किया है। ठीक है, ये रायपुर छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं। संस्कृति विभाग की तरह दिया जाता है। क्षेत्र क्या है? हिंदी या छत्तीसगढ़ सिनेमा में निर्देशन के क्षेत्र में दिया जाता है किशोर साहू राष्ट्रीय अलंकरण सम्मान। तो किसे दिया गया है? पलास वासवानी को, ये याद रखिएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं। देखिए वहाँ पे राष्ट्रीय अलंकरण था और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सम्मान है, तो इसलिए मैंने क्या कहा कि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि दोनों में ही किशोर साहू है, आप कंफ्यूजन में अपना आंसर गलत न कर दें और हो सकता है कि दोनों के ही ऑप्शन लगभग मिलते जुलते हों और आप कंफ्यूज होंगे। तो एक है किशोर साहू सम्मान और एक है किशोर साहू राष्ट्रीय अलंकरण सम्मान। तो दोनों में जो बेसिक डिफरेंस है वो राष्ट्रीय अलंकरण का है, तो उसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन देखिए, पलास वासवानी, मनु नायक, नरसिंह देवांगन और अनुज शर्मा। यहाँ पे चार आपके ऑप्शन है। एक आपने देख लिया था राष्ट्रीय अलंकरण और एक आप देखिए अब किशोर साहू सम्मान। पलास वासवानी, मनु नायक, नरसिंह देवांगन और अनुज शर्मा। देखते हैं व्याख्या में इसका आंसर क्या है। आंसर आप साफ देख रहे हैं कि ये है मनु नायक, जिन्होंने छत्तीसगढ़ की पहली फिल्म का निर्माण किया था। क्या क्षेत्र है? हिंदी छत्तीसगढ़ी सिनेमा में रचनात्मक लेखन, निर्देशन, अभिनय, पटकथा निर्माण विभाग, संस्कृति विभाग, ठीक है। आपको मनु नायक तो याद ही होंगे, मोरछुइया भुइयाँ। इस तरह से आप जो है इनको पढ़ सकते हैं और इनके बारे में जानकारी भी रख सकते हैं क्योंकि इससे क्वेश्चन जो है लगातार आते रहते हैं। तो किशोर साहू सम्मान किसे दिया गया है? मनु नायक को। और एक और सम्मान है किशोर साहू राष्ट्रीय अलंकरण सम्मान। दोनों में अंतर आपको याद रखने हैं और दोनों सम्मान किन्हें किन्हें दिया गया है वो आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, देवदास बंजारे स्मृति पंथी नृत्य सम्मान। यहाँ पे भी देवदास बंजारे का दो सम्मान है, तो इसको आपको याद रखना है। एक है देखिए स्मृति पंथी नृत्य सम्मान, यहाँ पे भी बेसिक जो डिफरेंस है वो ये है पंथी नृत्य सम्मान। तो ये पंथी नृत्य सम्मान आप याद रखिएगा, देवदास बंजारे तो दो पुरस्कारों में लगा ही रहेगा। ऑप्शन द्वारिका बर्मन, मनु नायक, नरसिंह देवांगन, मिलाप दास बंजारे। द्वारिका बर्मन, मनु नायक, नरसिंह देवांगन और मिलाप दास बंजारे। यहाँ पे आपको बताना है कि देवदास बंजारे स्मृति पंथी नृत्य सम्मान का पुरस्कार किसे मिला है। देखिए यहाँ पे देवदास बंजारे स्मृति पंथी नृत्य पुरस्कार संस्कृति विभाग के द्वारा लोक शैली पंथी नृत्य में किसे मिला है? मिलाप दास बंजारे को। तो देवदास बंजारे स्मृति पंथी नृत्य पुरस्कार किसे मिला है? मिलाप दास बंजारे। पंथी नृत्य यहाँ पे आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि ये देवदास बंजारे पंथी नृत्य पुरस्कार है। तो मिलाप दास बंजारे क्या है? एक पंथी नर्तक हैं, उनको ये सम्मान मिला है। अब एक और देख लीजिए, देवदास बंजारे स्मृति पुरस्कार। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पंथी नृत्य नहीं लगा हुआ है, जबकि पहले वाले में पंथी नृत्य लगा हुआ था। तो यही दोनों बेसिक डिफरेंस है इन awards में। तो यहाँ पे देवदास बंजारे स्मृति पुरस्कार है और वहाँ पे क्या था? पंथी नृत्य पुरस्कार, ठीक है। तो पंथी नृत्य पुरस्कार हम जानते हैं किसे मिला है। अभी हमने देखा मिलाप दास बंजारे को। यहाँ पे चार ऑप्शन है आपके, द्वारिका बर्मन, मनु नायक, नरसिंह देवांगन और मिलाप दास बंजारे। तो इस तरह से आपके जो ऑप्शन रहेंगे उसमें दोनों के ही ऑप्शन रहेंगे और आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो दोनों awards को बहुत अच्छे तरह से पढ़िएगा। जैसे आपने किशोर साहू को देखा, वैसे ही देवदास बंजारे में भी दो अलग अलग अवार्ड हैं। यहाँ पे हम देख लेते हैं किसे मिला है देवदास बंजारे स्मृति पुरस्कार। इसमें क्या है, प्रदर्शनकारी लोक कला संस्कृति विभाग के द्वारा दिया जाता है और किसे मिला है? द्वारिका वर्मन को। तो आपका सही आंसर है द्वारिका वर्मन, लेकिन किस अवार्ड में?
देवदास बंजारे स्मृति पुरस्कार में। अगर यही पंथी नृत्य रहता तो आपका ऑप्शन द्वारिका बर्मन नहीं होता बल्कि मिलापदास बंजारे होता। तो इस तरह से आप इस आंसर में, इस क्वेश्चन में बहुत ही ध्यान बरतिएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राजराजेश्वरी करुणा माता हाथ करघा प्रोत्साहन पुरस्कार। राजराजेश्वरी करुणा माता हाथ करघा प्रोत्साहन पुरस्कार नरसिंह देवांगन, श्रीपति मेहर देवांगन, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में से कोई नहीं। ऑप्शन देख लीजिए, राजराजेश्वरी करुणा माता हाथ करघा पुरस्कार नरसिंह देवांगन, श्रीपति मेहर देवांगन, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में से कोई नहीं। चलते हैं हम व्याख्या में और व्याख्या में देख लेते हैं कि क्या कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए क्षेत्र कौन सा है, बुनकर, और विभाग कौन सा है, ग्रामोद्योग। ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। यहाँ पे नरसिंह देवांगन और मिहिप देवांगन को, श्रीपति मेहर देवांगन को संयुक्त रूप से दिया गया है। तो ये आपका सही ऑप्शन क्या है, दोनों को संयुक्त रूप से। नाम आपको याद रखने हैं, नरसिंह देवांगन और श्रीपति मेहर देवांगन। देवांगन के नाम से तीन अलग अलग अवार्ड हैं, तीनों में देवांगन सरनेम है, तो आपको कंफ्यूजन हो सकता है। तो आपको कोई स्टोरी बनाकर या कुछ ऐसे कीवर्ड बनाकर आपको याद रखना होगा ताकि आप ये कनेक्ट कर पाएँ कि किस देवांगन को कौन सा पुरस्कार मिला हुआ है। अब आते हैं बिसाहू दास महंत पुरस्कार 2020-21 के लिए। ये पुरस्कार दो वर्षों के लिए एक साथ दिया गया है, 2020-21 और 2021-22। इसलिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन कर सकता है, तो उस कंफ्यूजन को दूर रखिएगा और बहुत ही अच्छे तरीके से इसको पढ़िएगा। तो बिसाहू दास महंत पुरस्कार 2020-21, ऑप्शन है आनंद देवांगन, पद्मचरण देवांगन, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में से कोई नहीं। आनंद देवांगन, पद्मचरण देवांगन, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में से कोई नहीं। अगर आपको सही आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। ये याद रखिएगा कि ये 2020-21 के लिए है बिसाहू दास महंत पुरस्कार 2020-21। आगे देखते हैं इसकी व्याख्या में। क्षेत्र बुनकर, ग्रामोद्योग विभाग, आनंद देवांगन और पद्मचरण देवांगन दोनों को संयुक्त रूप से, लेकिन किस वर्ष के लिए, 2020-21 के लिए। ठीक है, तो इसी तरह से आप अगला क्वेश्चन देखेंगे, बिसाहू दास महंत पुरस्कार, यहाँ पे देख लीजिए 2021-22, वहाँ पे क्या था 20 और 21, यहाँ पे क्या है 21 और 22। यही आपको जो है कंफ्यूजन क्रिएट करेगा और इसमें आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पे ऑप्शन राजन देवांगन, कृष्ण कुमार देवांगन, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में कोई नहीं। आंसर आप बताइए, नहीं पता है तो हम व्याख्या में चलते हैं। ठीक है, लेकिन ये जरूर याद रखिएगा कि इस बार दो वर्षों के पुरस्कार एक साथ दिए गए हैं, 2020-21 के और 2021-22 के, तो आपको उसी हिसाब से अपने आंसर याद रखने होंगे। यहाँ पे देखिए बुनकर क्षेत्र है और ग्रामोद्योग विभाग ही है, दिया किसे गया है, राजन देवांगन को और कृष्ण कुमार देवांगन को संयुक्त रूप से 2021-22 के लिए, 2021-22 के लिए ये आपको याद रखने की ज़रूरत है।
आगे बढ़ते हैं, महाराजा रामानुज प्रताप सिंह देव पुरस्कार किसे दिया गया है? ऑप्शन है एनटीपीसी सीपत बिलासपुर, पालूराम साहू, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में से कोई नहीं। ये आपको पता ही होगा कि श्रम के क्षेत्र में दिया जाता है। नहीं पता तो आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जो है व्याख्या दिया हुआ है। क्षेत्र है श्रम, श्रम विभाग के द्वारा एनटीपीसी सीपत को दिया गया है और पालूराम साहू को दिया गया है महाराजा रामानुज प्रताप सिंह देव पुरस्कार। ठीक है, एनटीपीसी सीपत बिलासपुर को और पालूराम साहू को संयुक्त रूप से दिया गया है। क्षेत्र है श्रम और किस विभाग के द्वारा? श्रम विभाग के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर भवन सिंह पोर्ते सम्मान ये किसे दिया गया है? ऑप्शन है खेमचंद भारती, टुकेश्वर कंवर, बालकृष्ण तिवारी या रामेश्वर वैष्णव। आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। चलते हैं हम इसके व्याख्या की तरफ। भंवर सिंह पोर्ते सम्मान यहाँ पे देख लीजिए किसे दिया गया, टुकेश्वर कंवर को। ये है टुकेश्वर कंवर की फोटो। कौन से क्षेत्र में? आदिवासी सेवा उत्थान के लिए। कौन सा विभाग? आदिम जाति कल्याण विभाग। इसने दिया है टुकेश्वर कंवर को भंवर सिंह पोर्ते सम्मान। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा और इससे क्वेश्चन मेंस में भी सीधे सीधे आते हैं, इसलिए आपको इसकी तैयारी बहुत बेहतर तरीके से करनी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, संस्कृत भाषा सम्मान का पुरस्कार किसे दिया गया है? ऑप्शन है खेमचंद भारती, रामेश्वर वैष्णव, बालकृष्ण तिवारी या टुकेश्वर कंवर। संस्कृत भाषा का सम्मान किसे दिया गया है? खेमचंद भारती, रामेश्वर वैष्णव, बालकृष्ण तिवारी या टुकेश्वर कंवर। हम चलते हैं इसके व्याख्या की तरफ। यहाँ पे देखिए, संस्कृत भाषा सम्मान किसे दिया गया है? बालकृष्ण तिवारी को उच्च शिक्षा विभाग के द्वारा संस्कृत भाषा सम्मान के लिए। अक्सर हम ये मानते हैं कि संस्कृत जो है वो ब्राह्मणों की भाषा है और ब्राह्मण इसे पढ़ने में काफ़ी विद्वान होते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सरनेम में तिवारी लगा हुआ है, तो इस तरह से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं कि संस्कृत भाषा का सम्मान किसे मिला हुआ है। ठीक है, क्योंकि आप ऑप्शन में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा ऐसे सरनेम नहीं देखेंगे। इस सरनेम के माध्यम से आप याद कर सकते हैं कि ब्राह्मण संस्कृत भाषा में वेद पढ़ते हैं, इसलिए बालकृष्ण तिवारी को यहाँ पे दिया हुआ है। ब से ब्राह्मण, ब से बालकृष्ण तिवारी, संस्कृत भाषा सम्मान कौन से विभाग द्वारा? उच्च शिक्षा विभाग के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, बिलासाबाई केवटिन पुरस्कार किसे दिया गया है? ऑप्शन है रूपचंद धीवर, के एन किशोर, सुदीप ठाकुर और राजेश देवांगन। रूपचंद धीवर, के एन किशोर, सुदीप ठाकुर और राजेश देवांगन। बिलासाबाई केवटिन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये तो आपको पता ही होगा कि मछली पालन के क्षेत्र में दिया जाता है। कौन से विभाग के द्वारा? तो मछली पालन है तो मत्स्य विभाग ही होगा। मेन चीज़ की दिया किसे गया है, ये है रूपचंद धीवर, ये है इनकी फ़ोटो और ये बिलासाबाई केवटिन पुरस्कार इस बार मिला है रूपचंद धीवर को, जो कि दुर्ग जिले के रहने वाले हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप फोटो से भी मैच कर सकते हैं। बार बार इस फोटो को और इस वीडियो को देखेंगे तो इस फोटो के माध्यम से वो आपके दिमाग में क्लिक कर जाएगा और आप अपने आंसर को ईजिली टिक कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दानवीर भामाशाह सम्मान। दानवीर भामाशाह सम्मान गंगोत्री भारतलाल वर्मा, द्वारिका बर्मन, मनोज चौकसे या गणेश कर।
दानवीर भामाशाह सम्मान गंगोत्री भारतलाल वर्मा, द्वारिका बर्मन, मनोज चौकसिया, गणेशकर। आंसर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं तो हम व्याख्या में देख लेते हैं। ये देखिए दानवीर भामाशाह सम्मान श्रीमती गंगोत्री भारतलाल वर्मा को ये मिला हुआ है। कौन सा क्षेत्र है ये? दानशीलता, सौहार्द, अनुकरणीय सहायता। कौन से विभाग के द्वारा? समाज कल्याण विभाग के द्वारा। ये है गंगोत्री वर्मा, इनकी फोटो है। और ये पुरस्कार किसे मिला, कौन से पुरस्कार इन्हें मिला है? दानवीर भामाशाह सम्मान पुरस्कार गंगोत्री भारतलाल वर्मा को। इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन में इसको देखते रहिए, जितनी ज़्यादा व्याख्या देखेंगे उतने ही ज़्यादा कंटेंट आपके तैयार होंगे और बहुत ज़्यादा ईजिली आप उसको याद रख पाएंगे। महाराजा अग्रसेन सम्मान हमेशा किसी न किसी अग्रसेन यानी कि अग्रवाल को ही मिलता है। यहाँ पे ऑप्शन आपको कंफ्यूज करेंगे क्योंकि सारे के सारे सरनेम में अग्रवाल लगे हुए हैं, तो हर बार सरनेम का जो ट्रिक है वो काम नहीं आएगा। ऑप्शन देखिए, सुभाष अग्रवाल, ईश्वर प्रसाद अग्रवाल, सीताराम अग्रवाल, गौरी शंकर अग्रवाल। ठीक है, यहाँ पे कुछ ऑप्शन ऐसे भी हैं जिन्हें पिछली बार पुरस्कार मिला है, तो अगर आपकी यादाश्त अच्छी रहेगी तो आप इसे अलग कर पाएंगे, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। अगर आपको आंसर पता है तो ठीक है, नहीं तो हम चलते हैं सीधे व्याख्या की तरफ। महाराजा अग्रसेन सम्मान इस बार किसे मिला है? श्री ईश्वर प्रसाद अग्रवाल को। यह है ईश्वर प्रसाद अग्रवाल। कौन सा विभाग देता है? सामान्य प्रशासन विभाग। कौन से क्षेत्र में? सामाजिक समरसता के क्षेत्र में। तो महाराजा अग्रसेन सम्मान इस बार किसे मिला है? ईश्वर प्रसाद अग्रवाल को। यह है ईश्वर प्रसाद अग्रवाल। आगे बढ़ते हैं, खूबचंद बघेल सम्मान। खूबचंद बघेल सम्मान किसे मिला है? ऑप्शन है बालकृष्ण तिवारी, टुकेश्वर कंवर, खेदूराम बंजारे और मिलाप दास बंजारे। अगर आपने पिछले कुछ क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ा होगा तो इसमें से कुछ ऑप्शन आप एलिमिनेट कर देंगे और आप ऑप्शन एलिमिनेट कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि खूबचंद बघेल सम्मान किसे मिला है। बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका ये है कि कुछ क्वेश्चन के आंसर आपको पता है कि बालकृष्ण तिवारी किसे मिला हुआ है, मिलाप दास बंजारे किसे मिला हुआ है, तो इस तरह से आप ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं और आंसर नहीं भी पता तो भी आप आंसर खोज सकते हैं। चलिए हम आगे चलते हैं व्याख्या की तरफ ताकि हमारा आंसर एकदम श्योर हो जाए। तो ये देखिए खेदूराम बंजारे, ये हैं खेदूराम बंजारे जिन्हें इस बार का खूबचंद बघेल सम्मान मिला है। खूबचंद बघेल सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? कृषि के क्षेत्र में। कृषि का क्षेत्र है तो विभाग कौन सा होगा? कृषि ही होगा। ठीक है, ये बेमेतरा के रहने वाले हैं खेदूराम बंजारे और इन्हें मिला है खूबचंद बघेल सम्मान। तो खेदूराम बंजारे कहाँ के रहने वाले हैं? बेमेतरा के। क्षेत्र कृषि, कौन सा विभाग? कृषि विभाग। ये आप याद रखिएगा। और अगर एक बार में आपको याद नहीं हो रहा है तो इस वीडियो को आप दो से तीन बार देखिएगा। मुझे, मैं दावा करता हूं कि आपकी ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, क्योंकि जो चीज़ हम एक बार देख लेते हैं, सुन लेते हैं, वो चीज़ें हमें जल्दी से नहीं भूलती है। आगे बढ़ते हैं, दाऊ मंदराजी सम्मान पुरस्कार किसे मिला है? जयंती यादव, पंडित राम, दोनों को संयुक्त रूप से या दोनों में से कोई नहीं। सबसे पहले सवाल कि दाऊ मंदराजी सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है, किस विभाग के द्वारा दिया जाता है और उसके बाद फिर ये किसे मिला है। इन सारे डाउट्स को हम क्लियर कर लेते हैं, डिस्क्रिप्शन में देखते हैं, व्याख्या में देखते हैं। देखिए दाऊ मंदराजी सम्मान ये लोक कला शिल्प के क्षेत्र में दिया जाता है। कौन सा विभाग देता है? संस्कृति विभाग। ये पुरस्कार मिला है पंडित राम को और पंडित राम के साथ साथ ये पुरस्कार मिला है जयंती यादव को। तो पंडित राम और जयंती यादव जो है संयुक्त रूप से इस पुरस्कार के विजेता हैं।
लोक कला शिल्प के क्षेत्र में संस्कृति विभाग के द्वारा दाऊ मंदराजी सम्मान। तो इस तरह से आप फोटो भी देखिए, नाम भी देखिए, कहाँ रहते हैं वो देखिए, कौन सा क्षेत्र है, कौन सा विभाग है, ये सारी चीज़ें देखिए ताकि आपसे क्वेश्चन न छूटे, भले ही आयोग आपको किसी भी तरह से घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे। आगे बढ़ते हैं, चक्रधर सम्मान। चक्रधर सम्मान आपको मालूम है किस क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन सीधे देखते हैं, वेदमणि सिंह ठाकुर, अमितेश मिश्र, नारायण मरकाम और लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल। ये चार आपके ऑप्शन है, वेदमणि सिंह ठाकुर, अमितेश मिश्र, नारायण मरकाम और लक्ष्मी जायसवाल। क्या सही आंसर है? आप ऑप्शन बताइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो सही है। नहीं पता तो हम चलते हैं सीधे व्याख्या की तरफ और वहां से देखते हैं कि इसका सही आंसर क्या है। ये देखिए चक्रधर सम्मान, यहाँ पे हमें एक तस्वीर दिख रही है और ये तस्वीर है वेदमणि सिंह ठाकुर की। वेदमणि सिंह ठाकुर की, ठीक है, संगीत एवं कला के क्षेत्र में दिया जाता है। कौन से विभाग के द्वारा? संस्कृति विभाग के द्वारा। ये भिलाई के रहने वाले हैं वेदमणि सिंह ठाकुर और इन्हें कौन सा सम्मान मिला है? चक्रधर सम्मान मिला है वेदमणि सिंह ठाकुर को। किस विभाग के द्वारा दिया जाता है? संस्कृति विभाग के द्वारा दिया जाता है। संगीत एवं कला के क्षेत्र में चक्रधर के बारे में आप पढ़िएगा, कहाँ पे चक्रधर महोत्सव मनाया जाता है, किस दिन मनाया जाता है, कितने दिन तक चलता है और क्या इसकी ऐतिहासिकता है। तो इस तरह से आप इसके आगे पीछे के बाकी चीज़ें भी कवर कर लेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण सम्मान पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान किसे दिया गया है? वेदमणि सिंह ठाकुर, अमितेश मिश्र, नारायण मरकाम और रामेश्वर वैष्णव। ये आपके चार ऑप्शन है, बताना है कि इसमें से सही जवाब क्या है पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान के लिए। वेदमणि सिंह ठाकुर, अमितेश मिश्र, नारायण मरकाम या रामेश्वर वैष्णव। चलते हैं व्याख्या की तरफ ताकि हम अपने आंसर को भी देख लें और हमें कुछ नई जानकारियां भी मिल जाएं। यहाँ पे देखिए रामेश्वर वैष्णव, ये है इनकी फोटो। पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान क्यों दिया जाता है? साहित्य और आंचलिक साहित्य के लिए। किस विभाग के द्वारा? संस्कृति विभाग के द्वारा। साहित्य और आंचलिक साहित्य के लिए दिया जाता है सुंदरलाल शर्मा सम्मान संस्कृति विभाग के द्वारा। और ये पुरस्कार इस बार मिला है रामेश्वर वैष्णव को, जो कहाँ के रहने वाले हैं? खरसिया रायगढ़ के रहने वाले हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप सुंदरलाल शर्मा के बारे में पढ़िएगा कि क्यों उनके बारे में ये सम्मान दिया जाता है और आखिरकार छत्तीसगढ़ के इतिहास में उनका क्या योगदान है। और यहाँ पे ये पुरस्कार इस बार किसे मिला है? रामेश्वर वैष्णव को। पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछता ही है और एग्जाम में आने की संभावनाएं प्रबल रहती हैं। पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान एक महान हस्ती हैं, छत्तीसगढ़ के आज़ादी में, इतिहास में इनका बहुत ही बड़ा योगदान है। ऑप्शन देखते हैं, सुभाष अग्रवाल, सीताराम अग्रवाल, नारायण मरकाम और रामेश्वर वैष्णव। सुभाष अग्रवाल, सीताराम अग्रवाल, नारायण मरकाम और रामेश्वर वैष्णव। क्या सही ऑप्शन है ये आप बताइए। नहीं पता तो हम चलते हैं सीधे अपनी व्याख्या वाले पोर्शन में और देखते हैं कि क्या सही जवाब है। यहाँ पे देखिए सीताराम अग्रवाल, यहाँ है इनकी फोटो, रविशंकर शुक्ल सम्मान इन्हें मिला है। क्षेत्र क्या है? सामाजिक आर्थिक शैक्षणिक क्षेत्र में दिया जाता है, सामाजिक आर्थिक और शैक्षणिक क्षेत्र में दिया जाता है। कौन सा विभाग देता है? सामान्य प्रशासन विभाग देता है। तो इस तरह से सीताराम अग्रवाल को मिला है रविशंकर शुक्ल सम्मान। यह है इनकी फोटो। रविशंकर शुक्ल के बारे में जरूर पढ़िएगा ताकि आपको सारी चीज़ें पता रहें।
हाजी हसन अली सम्मान ये किसे दिया गया है? यूनुस खान, एजाज ढेबर, दानिश रफ़ीक या हसन खान? हाजी हसन अली सम्मान किसे दिया गया है? ऑप्शन है यूनुस खान, एजाज ढेबर, दानिश रफ़ीक या हसन खान। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन जनाब यूनुस खान, ये है यूनुस खान, इन्हें दिया गया है हाजी हसन अली सम्मान। किस क्षेत्र में? उर्दू भाषा की सेवा के लिए और आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा दिया गया है हाजी हसन अली सम्मान। उर्दू भाषा की सेवा के लिए कौन से विभाग के द्वारा? आदिम जाति कल्याण विभाग के लिए हाजी हसन अली सम्मान किसे दिया गया है? जनाब यूनुस खान को। ठाकुर प्यारेलाल सिंह सम्मान ये किसे दिया गया है? ऑप्शन है आपके सुभाष अग्रवाल, सीताराम अग्रवाल, अशोक अग्रवाल या गौरी शंकर अग्रवाल। ठाकुर प्यारेलाल सिंह सम्मान किसे दिया गया है? सुभाष अग्रवाल, सीताराम अग्रवाल, अशोक अग्रवाल और गौरी शंकर अग्रवाल। सही ऑप्शन आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, नहीं तो हम सीधे इसकी व्याख्या देख लेते हैं। यहाँ पे है इसकी व्याख्या। व्याख्या में देखिए, ठाकुर प्यारेलाल सिंह सम्मान सहकारिता क्षेत्र में, सहकारिता क्षेत्र है तो विभाग भी कौन सा होगा? सहकारिता विभाग, और ये है अशोक अग्रवाल। ठीक है, अशोक अग्रवाल को मिला है ठाकुर प्यारेलाल सिंह सम्मान। तो इस तरह से ये फोटो नाम याद रखिएगा, किसे मिला है वो याद रखिएगा, कौन सा विभाग और कौन सा क्षेत्र, ये आपको याद रखना ही है। अब देखिए गुरु घासीदास सम्मान ये किसे मिला है? गुरु घासीदास सम्मान अगर किस क्षेत्र में दिया जाता है ये आपको मालूम है तो आप इसके ऑप्शन को बहुत ईजिली निकाल लेंगे। ठीक है, दलितों के उत्थान के लिए गुरु घासीदास सम्मान दिया जाता है। और अगर आपको आंसर नहीं पता तो आप सरनेम देख लीजिए कि ये जो ऑप्शन इसमें से कितने ऐसे सरनेम हैं जो एससी कैटेगरी के होते हैं। भारती बंधु, अमितेश मिश्र, नारायण मरकाम और खेमचंद भारती। मिश्र हो नहीं सकते, म-, म-, मरकाम हो नहीं सकते क्योंकि एसटी हैं। अब यहाँ पे दो हैं, भारती बंधु या खेमचंद भारती। तो अगर आपने एक बार भी इसको इस तरह से पढ़ा है तो आप इसके आंसर को आराम से निकाल लेंगे। नहीं पता तो हम चलते हैं इसके सीधे आंसर की तरफ। और ये देखिए खेमचंद भारती हैं, इन्हें मिला हुआ है। क्षेत्र क्या है? सामाजिक चेतना और दलित उत्थान। कौन सा विभाग? आदिम जाति कल्याण विभाग। तो गुरु घासीदास सम्मान इस बार किसे मिला है? खेमचंद भारती को। किस लिए? सामाजिक चेतना और दलित उत्थान के लिए। कौन सा विभाग? आदिम जाति कल्याण विभाग। ठीक है, मिनी माता सम्मान। मिनी माता सम्मान आपको पता ही है कि मिनी माता सम्मान हमेशा जो है महिलाओं को दिया जाता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है आपके, मीरा शुक्ला, आकर्षी कश्यप, सबा अंजुम और रेणुका यादव। तो मिनी माता सम्मान किसे दिया गया है आपको बताना है। आपके ऑप्शन है मीरा शुक्ला, आकर्षी कश्यप, सबा अंजुम और रेणुका यादव। चलते हैं व्याख्या की तरफ और व्याख्या देखते हैं। महिला उत्थान क्षेत्र में दिया जाता है महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा, और ये है फोटो जिनका नाम है डॉक्टर श्रीमती मीरा शुक्ला। तो इस बार मिनी माता सम्मान किसे दिया गया है? मीरा शुक्ला को। इसे आप मिमी के नाम से भी याद कर सकते हैं, मी से मिनी माता और मी से मीरा शुक्ला। ठीक है, तो आपको जब मिमी पता रहेगा तो आपको मिनी माता और मीना शुक्ला का, मीरा शुक्ला का भी नाम याद रहेगा। तो इस तरह से आप अपने आंसर को ऐसे ही किसी तरह से कनेक्ट करके पढ़ सकते हैं जिससे कि आपको आपका आंसर पता रहे, क्योंकि आपको वहाँ पे सिर्फ अपने आंसर को सही टिक करना है और अपने हिस्से के दो नंबर को ले जाना है।
गुंडाधुर सम्मान किसे मिला है? आकर्षी कश्यप, वैभव पांडे, अमितेश मिश्र और रेणुका यादव। ठीक है, गुंडाधुर सम्मान एक खेल पुरस्कार है, तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि खेल से संबंधित कितने लोग हैं, जो खेल से संबंधित नहीं है उनको एलिमिनेट कर दीजिए और जो खेल से संबंधित हैं उनमें से अपना ऑप्शन चुन लीजिए। कुछ नाम ऐसे हैं जिनको पहले भी मिल चुका है तो उनको भी आप एलिमिनेट कर देंगे, तो आपके पास सिर्फ एक ही नाम बचेगा और ईजिली अपना आंसर निकाल लेंगे। यहाँ पे आइए देखते हैं सीधे व्याख्या में। व्याख्या में ये अमितेश मिश्र हमें दिख रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि अमितेश मिश्र कौन सा खेल खेलते हैं, ठीक है, तो ये हैं स्केटिंग के प्लेयर। स्केटिंग के प्लेयर है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। गुंडाधुर सम्मान इस बार मिला है, कौन सा क्षेत्र है? खेल विभाग, खेलकूद एवं युवा कल्याण विभाग के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। आकर्षी कश्यप को पिछली बार मिला था। यति यतनलाल सम्मान किसे मिला है? ऑप्शन है यहाँ पे मदन मोहन गौशाला खरसिया, सेवा जतन गौशाला अंबिकापुर, राउत गौशाला बिलासपुर या इनमें से कोई नहीं। यति यतनलाल सम्मान मदन मोहन गौशाला खरसिया, सेवा जतन गौशाला अंबिकापुर, राउत गौशाला बिलासपुर या इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन पता हो तो बताइए कमेंट बॉक्स में, नहीं तो हम चलते हैं व्याख्या की तरफ और व्याख्या में देखते हैं कि क्या कुछ सही आंसर है। कौन सा क्षेत्र है? अहिंसा एवं गौरक्षा विभाग, सामान्य प्रशासन विभाग। किसे मिला है? मदन मोहन गौशाला खरसिया को। यति यतनलाल सम्मान किसे मिला है? मदन मोहन गौशाला खरसिया को, याद रखिएगा। यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, लेकिन डिस्क्रिप्शन उतना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको इस पुरस्कार का नाम, क्षेत्र, कौन सा विभाग देता है और किसे मिला है, ये याद रखने की ज़रूरत है ताकि आपके आंसर ज़्यादा सटीक हो जाएं। नेक्स्ट देखिए, लखनलाल मिश्र सम्मान। लखनलाल मिश्र सम्मान किस लिए दिया जाता है? पुलिस अनुसंधान के क्षेत्र में दिया जाता है। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, उसके बाद फिर बारी आती है किसे दिया गया है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल, वैभव पांडे, अमितेश मिश्र और रामेश्वर वैष्णव। ऑप्शन फिर से देख लीजिए, लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल, वैभव पांडे, अमितेश मिश्र या रामेश्वर वैष्णव। कौन सा सम्मान? लखनलाल सम्मान मिश्र सम्मान किसे दिया गया है? आंसर पता है तो बताइए, नहीं तो हम चलते हैं व्याख्या की तरफ। यहाँ पे देख लीजिए, फोटो है ये पुलिस के भेस में, यानी कि पुलिस अनुसंधान में ही दिया जाता है और इस बार मिला है, ये है इंस्पेक्टर लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल। यहाँ पे मिश्रा टाइप है, ये गलत है। बहुत सारी किताबें आपको एज it is Mishra ही छाप के देंगी जो भी मार्केट में आने वाली हैं, आ चुकी होंगी। तो आप मिश्रा मत देखिएगा, जायसवाल देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि इसी तरह का फ़ायदा उठाकर फिर आयोग आपके ऑप्शन में लक्ष्मी प्रसाद मिश्रा और लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल दोनों दे दे। तो आप ध्यान रखिएगा कि ये लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल इनका सही नाम है, लक्ष्मी प्रसाद मिश्रा नहीं। कौन सा क्षेत्र? अपराध अनुसंधान और किस विभाग के द्वारा? गृह पुलिस विभाग के द्वारा। पंडित लखनलाल मिश्र सम्मान किसे दिया गया है? लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल। ल से लखन और ल से लक्ष्मी, इस तरह से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं कि ये पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल। फिर से बोलता हूँ, जायसवाल, मिश्र नहीं, मिश्र गलत टाइप हो गया है। कई किताबों में और अखबारों में और पुस्तिकाओं में मिश्र के नाम से ही छप के आ रहा है, लेकिन ये लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल नाम है इनका और उस नाम से आप इनको याद रखिएगा।
आगे देखते हैं कि वीर नारायण सम्मान, शहीद वीर नारायण सम्मान पुरस्कार किसे मिला है। ऑप्शन देखिए, द्वारिका बर्मन, नारायण मरकाम, अमितेश पांडे और रामेश्वर वैष्णव। शहीद वीर नारायण सम्मान, द्वारिका वर्मन, नारायण मरकाम, अमितेश पांडे या रामेश्वर वैष्णव। सही ऑप्शन आप नीचे बताइए कमेंट बॉक्स में, और उसके बाद हम चलते हैं अपने व्याख्या की तरफ। यहाँ पे देख लीजिए, व्याख्या में नारायण मरकाम को मिला है वीर नारायण सम्मान, ये उनकी फ़ोटो है। किस क्षेत्र में मिला है? आदिवासियों और पिछड़ा वर्ग के उत्थान के लिए। और किस विभाग के द्वारा ये दिया जाता है? आदिम जाति कल्याण विभाग के द्वारा दिया जाता है। तो शहीद वीर नारायण सम्मान पुरस्कार किसे मिला है? नारायण मरकाम को। ये है नारायण मरकाम। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे भी नारायण है, वीर नारायण के नाम में नारायण है और इनका भी नाम नारायण है। तो इस नारायण से इस नारायण के बीच कनेक्ट करके आप अपने आंसर को क्लिक कर सकते हैं और वो उस तरह से लंबे समय पे याद रहेगी और आप उसको भूलेंगे नहीं। जैसे ही आप देखेंगे कि नारायण मरकाम है शहीद वीर नारायण सम्मान में, आप उसको सही टिक कर दीजिएगा। तो इस तरह से आप चीज़ों को कनेक्ट करके अपने आंसर को सटीक तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। तो ये वीडियो लगभग आधे घंटे का है, ठीक है, लंबा है, लेकिन मुझे लगता है कि इससे रिलेटेड जो एमसीक्यूज़ हैं इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन आपके rajya alankaran samman समारोह से जुड़ा हुआ इससे अलग तो नहीं आ सकता। और इसके साथ साथ मैंने जो व्याख्या बताई है, वो व्याख्या के साथ साथ मैंने जो फ़ोटोज़ प्रोवाइड कराए हैं, अगर आप दो से तीन बार इसको अच्छे से देख लेते हैं, अच्छे से सुन लेते हैं और एक बार लिखने की कोशिश करते हैं, आप उसको सॉल्व करते हैं, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके बाहर नहीं जाएंगे। आप एक काम ये करिएगा कि आप वीडियोस चलाइएगा, जैसे ही क्वेश्चन का पोर्शन आता है आप वीडियो को पॉज कर दीजिएगा, ठीक है, पॉज करके उसके आंसर दीजिएगा और उसके बाद फिर व्याख्या वाले सेक्शन में आगे बढ़िएगा। दो तीन बार आप ऐसे करेंगे तो आप देखिएगा कि सारे क्वेश्चन के आंसर आपको याद हो जाएंगे और जब एग्जाम में बैठेंगे तो आपके दो से तीन नंबर rajya alankaran से संबंधित, दो से तीन क्वेश्चन rajya alankaran से संबंधित बहुत ईजिली आप सॉल्व कर जाएंगे और आपका एग्जाम अच्छा जाएगा। जिन्होंने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें। T dot me slash A D J aspirant, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से डायरेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप सीधे टाइप करके ए डी जे एस्पिरेंट आप जो है सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। मोर देन 7300 एस्पिरेंट यहाँ पे मेरे साथ जुड़े हुए हैं जो आपस में डिस्कस करते हैं, डिबेट करते हैं और कंटेंट एक दूसरे से शेयर करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके एग्जाम के लिए बहुत ही फ्रूटफुल साबित होगा। फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद।